हेलो एवरीवन, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर। और इस वीडियो में हम upsssc lower pcs mains जो 21 अक्टूबर का आपका पेपर हुआ है, उसका पेपर टू का आंसर की इस बार इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। पहले हम पेपर को देख लेते हैं, जो पेपर टू आपका आया है, उसके बाद हम कट ऑफ पर भी चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पेपर टू देख लेते हैं, किस टाइप का पेपर आया, किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। और इससे पहले वाले वीडियो में हम पेपर फर्स्ट की आंसर की के बारे में बात कर चुके हैं। तो चलिए हम पेपर की तरफ चलते हैं। तो हम पेपर की पेपर देखिए, मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल साइंस एंड अर्थमेटिक के यहाँ पर आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं 75 क्वेश्चन और 25 क्वेश्चन आपको यहाँ से हिंदी के मिलने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर जो मैथ के क्वेश्चन है, जो अर्थमेटिक का क्वेश्चन है, वो जो है मैं स्किप करते हुए चलूँगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, आप इसको लगा सकते हैं। तो चलिए देखिए इनका आंसर आप देख लीजिए। जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है इसका आंसर आप पाँच सेंटीमीटर इसका रहेगा, ऑप्शन डी। आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये इसका ऑप्शन बी आपका सही रहने वाला है। और आपका क्वेश्चन तीन की बात करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका रहेगा। एक्स बाई ये वाला क्वेश्चन, इसमें आपसे क्या पूछा गया था इसको हम एक बार देख लेते हैं। उस वृत्त का क्षेत्रफल का संख्यात्मक मान ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या पी क्यू और पी और क्यू के बिंदु आपको दे रखे हैं। ये भी सिंपल सा क्वेश्चन था। देखिए एक्स वाई समतल पर पी और क्यू बिंदु आपको दे रखे हैं, एक तो पी दे रखा है और एक क्यू दे रखा है। इसके आपको बिंदु भी दे रखे हैं, ये टू कॉमा जीरो हो जाएगा, फाइव कॉमा फोर। ठीक है, यहाँ पर बोला गया उस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या, तो इनके बीच का डिस्टेंस आप निकाल लीजिए। जो फार्मूला होता है जिससे दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालते हैं तो उससे आप इसका निकाल सकते हैं। ये बीच का डिस्टेंस है और डिस्टेंस ही आपका रेडियस का काम करेगा, त्रिज्या का काम करेगा। उसके बाद आप इसका फार्मूला लगा देंगे सर्किल का पाई आर स्क्वायर, तो आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी आपका यहाँ से सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए यहाँ पर question number five. Question number five देखिए, ये साइंस का क्वेश्चन आपसे पूछा गया, निम्न में से निम्नलिखित में से कौन विटामिन बी ट्वेल्व को इंगित करता है, तो इसको कोबालामाइन बोलते हैं। ठीक है, तो ये तो सिंपल सा था। अगला देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स, ज्वरनाशक दवाओं का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है, तो बुखार को कम करने के लिए इसका यूज किया जाता है। पेनिसिलिन की बात करें, ये कवक होता है। अगला देखिए, शरीर के कैल्शियम का कितना प्रतिशत हड्डियों और दांतों में संग्रहित रहता है, 99% जो है हड्डियों और दांतों में रहता है। आगे देखिए, आगे यहाँ पर बोला गया, और हाँ एक चीज़ और, इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो या तो ये जो चैनल है ये जिस नाम से है वो नाम अगर आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे तो वहाँ से भी इसका पीडीएफ मिल जाएगा। अदरवाइज आप स्टडी फॉर सिविल सर्विस, जाना माना काफ़ी फेमस चैनल है यूपी स्टेट एग्जाम के लिए, वहाँ से भी आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखिए क्या बोला गया यहाँ पर, जीका विषाणु मनुष्यों में इसके माध्यम से प्रेषित करता है, ये मच्छर के माध्यम से प्रेषित होता है। अगला देखिए question number ten. Question number ten आपसे पूछा गया है एसीरिया चिरिया कोलाई, इसको इंग्लिश में देखते हैं क्या लिखा है। ये बैक्टीरिया है, ठीक है, इसेरिचिया कोलाई जो पूछा गया है ये मुख्य रूप से पाया जाता है, तो ये मानव आंत में, इंटेस्टाइन में, ह्यूमन इंटेस्टाइन में ये पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन। अगला देखिए question number eleven. Question number eleven में आपसे पूछा गया है प्रकाश संश्लेषण का मुख्य उत्पाद क्या होता है, तो ये सिंपल सा था, ग्लूकोज होता है उसका मेन प्रोडक्ट। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन पानी की कमी को बोलते हैं। आगे देखिए यहाँ पर बोला गया कुपोषण की समस्या से लड़ने के लिए भारत सरकार हाल के दिनों में डबल फोर्टिफाइड नमक के इस्तेमाल को बढ़ावा दे रही है। निम्नलिखित में से कौन से दो खनिज डबल फोर्टिफाइड नमक में उपयोग किए जाते हैं, तो आयरन और आयोडीन को यहाँ पर यूज किया जाता है। अगला देखिए यहाँ पर question number fourteen, question number fourteen में बोला गया उत्कृष्ट तरह से डायमंड में रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है, तो ये जो है आपका ऑप्शन सी आपका सही रहेगा, प्रेजेंस ऑफ इम्प्योरिटीज, अशुद्धियों की उपस्थिति के कारण ये ऐसा होता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आप देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में बोला गया शाकाहारी लोग जो गाय का दूध नहीं पीते वे सोया दूध का उपयोग करते हैं। तो सोयाबीन से बना एक उत्पाद जो समान पोषक तत्व प्रदान करता है यदि उसे किसके साथ किसके साथ जो है फोर्टिफाइड किया गया हो, तो उसे देखिए calcium, vitamin D, vitamin A इसके साथ अगर फोर्टिफाइड किया गया है तो जो है वो समान पोषक तत्व प्रदान करेगा। तो ये सिंपल सा था, ये भी आप अपने लॉजिक से लगा सकते थे इस टाइप के क्वेश्चन को। अगला देखिए question number sixteen, question number sixteen आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर बोला गया है भोजन में मिलावट को रोकने के लिए भारत सरकार द्वारा खाद्य अपमिश्रण निवारण अधिनियम अधिनियमित किया गया था, तो ये उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। ये फैक्चुअल था, एक डेट आपको याद रखना था। अगला देखिए यहाँ पर बोला गया है रोगी को रेडियोलॉजिकल, जिसको बोलते हैं विकिरण चिकित्सात्मक किरण परीक्षण से पहले निम्नलिखित में से कौन सा घोल पीने का निर्देश दिया जाता है, तो ये बेरियम सल्फेट दिया जाता है। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट्टीन बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी गैस आमतौर पर कोयले की खानों में विस्फोट का कारण बनती है, तो ये काफ़ी रिपीट्स क्वेश्चन है, मीथेन इसका आंसर आपका हो जाएगा। अगला यहाँ पर बोला गया क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में पदार्थ की इनमें से किस अवस्था का घनत्व न्यूनतम होता है, तो गैसीय अवस्था का घनत्व न्यूनतम होता है क्योंकि इसके मॉलिक्यूल जो है दूर दूर होते हैं तो इनका घनत्व कम रहेगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी में आपसे बोला गया निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग फलों को असमय पकाने के लिए, तो ये भी सिंपल है, एथिलीन इसका यूज करते हैं। ट्वेंटी वन में आपसे बोला गया निम्नलिखित में से कौन सा लोहे का शुद्ध रूप है, काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, रिपीट क्वेश्चन है, पिटवा लोहा इसको बोलते हैं, ब्रॉट आयरन।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, यहाँ पर निम्नलिखित में से किस रसायन को मिट्टी का विट्रियोल, ठीक है, विट्रियोल ऑफ क्ले, तो इसको एल्युमिनियम सल्फेट को बोलते हैं विट्रियोल ऑफ क्ले या मिट्टी का विट्रियोल। अगला देखिए twenty three, question number twenty three में आपसे पूछा गया है एक कंपित क्वार्ट्ज क्रिस्टल द्वारा हवा में उत्पन्न अल्ट्रासोनिक तरंगे तरंग गति का एक उदाहरण है। तो ये इसकी बात करेंगे तो ये अनुदैर्ध्य लॉन्गिट्यूडनल जो है तरंग का ये उदाहरण है। अगला देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में बोला गया निम्न में से कौन सी किरणें वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत द्वारा अवशोषित होती हैं। तो ये सिंपल सा है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है, तो ये अल्ट्रावायलेट तो यूवी रे हो जाएगा। अगला देखिए यहाँ पर बोला गया किसी पिंड की कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं, ठीक है, ये भी सिंपल सा था। ट्वेंटी सिक्स देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत शक्ति की वाणिज्यिक इकाई होती है, तो किलोवाट आवर होती है वाणिज्यिक इकाई। अगला यहाँ पर ट्वेंटी सेवन देखिए निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेटर का उदाहरण है, तो यहाँ पर आप डायमंड हीरा जो है इंसुलेटर का उदाहरण हो जाएगा। ट्वेंटी एट में आपसे पूछा गया एक माध्यम से दूसरे माध्यम में तिरछी यात्रा करते समय प्रकाश के विक्षेपित होने की घटना को जो है अपवर्तन बोलते हैं, रिफ्रैक्शन बोलते हैं, तो ये आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, जैविक संरक्षण में प्रकाशित एक नए अध्ययन के अनुसार किस मुद्दे के कारण कई अनोखे जानवर और पौधे विलुप्त हो जाएंगे, तो ये मानव पशु संघर्ष, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, इसका जो है आपका आंसर हो जाएगा। अगला यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन नंबर देखिए, अंटार्कटिका के जो है ये डूम्सडे ग्लेशियर का मूल नाम क्या है जो हाल ही के चर्चा में रहा था, तो इसका मूल नाम की बात करेंगे ऑप्शन डी आप इसका लगाए हैं तो बिल्कुल सही लगाए हैं, तो इसका हो जाएगा थ्वाइट्स ग्लेशियर इसका मूल नाम है। अगला देखिए यहाँ पर थर्टी वन आपसे पूछा गया है जब वस्तु को अनंत पर रखा जाता है तो उत्तल दर्पण, तो बस यहीं से आप इसको क्लिक कर सकते हैं। उत्तल दर्पण में वस्तु को अनंत पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब की जो प्रकृति रहती है तो वो रहती है आभासी और सीधी, वर्चुअल एंड इरेक्ट। अगला देखिए थर्टी टू, थर्टी टू में बात करेंगे भारत के प्रथम क्रिप्टोगैमिक उद्यान का उद्घाटन किस राज्य में, तो ये उत्तराखंड में किया गया है। थर्टी थ्री क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर बोला गया है कौन सा कथन सही है, तो यहाँ पर शीत ऋतु में पवन भूमि से महासागर की ओर बहती है, ये आपका ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। ठीक है, तो आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आरबीसी का जीवन काल बोला गया है, सिंपल सा एक सौ बीस दिन होता है। मास्टर ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि, ये सभी काफ़ी छोटे जो एग्जाम होते हैं उनमें ये रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। कोई भी एग्जाम आप छोटे लेवल का देंगे उसमें इस टाइप के क्वेश्चंस काफ़ी बार रिपीट किए गए हैं, तो ये सिंपल से क्वेश्चन है, इनको तो सभी ने क्लिक ही कर दिया होगा। खबरों में रहा ये ओसिरिक्स रेक्स क्या है, तो ये एक अंतरिक्ष यान है, स्पेस क्राफ्ट है। अगला यहाँ पर बोला गया भारत के किस राज्य में टैग किए गए लेसर फ्लोरिकन पक्षी हाल ही में तेलंगाना गए हैं, तो इसका आंसर आपका गुजरात सही होगा। थर्टी एट देखिए यहाँ पर थर्टी एट में बोला गया C S I R C C M B द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन परीक्षण की कौन सी विधि बिना वायरल ट्रांसपोर्ट माध्यम के आई सी एम आर द्वारा अनुमोदित की गई, तो इसका आपका आंसर सही हो जाएगा V T M R T P C R option C.
अगला देखिए थर्टी नाइन यहाँ पर बोला गया है, भारत में दो से अठारह वर्ष की आयु के लोगों के लिए चरण दो और तीन परीक्षणों के बाद किस कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की सिफारिश की गई है? तो ये कोवैक्सीन हो जाएगा भारत बायोटेक। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी, यहाँ पर निसार उपग्रह जो हाल ही में खबरों में था भारत द्वारा किस देश के साथ लॉन्च किया गया? तो अगर इसका आप फुल फॉर्म भी अगर आपको पता है तब भी आप इस सवाल को लगा सकते थे, क्योंकि इसका फुल फॉर्म भी है NASA ISRO synthetic aperture radar, ठीक है। तो यहाँ से ये इसके साथ है संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। अगला देखिए यहाँ पर आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी वन, बिजली के बल्ब में, तो ये तो सिंपल सा है, बिजली के बल्ब में अक्रिय असक्रिय नाइट्रोजन, इनएक्टिव नाइट्रोजन को इसमें जो है भरा जाता है। अगला देखिए क्वार्ट्ज क्रिस्टल को सामान्यतः क्वार्ट्ज घड़ियों आदि में प्रयुक्त होते हैं, रासायनिक रूप से सिलिकॉन डाइऑक्साइड इसका आपका आंसर सही हो जाएगा। अगला है यहाँ पर ब्लैक फंगस को कई बार आप चर्चा में देख चुके हैं, इसको म्यूकर माइकोसिस बोलते हैं। नेक्स्ट फोर्टी फोर क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर मैथमेटिक्स के, यहाँ से अर्थमेटिक के जो क्वेश्चन है शुरू हो चुके हैं। तो अभाज्य संख्या वाला बताना था, तो सिंपल सा अभाज्य संख्या सेवेंटी वन होगी, ठीक है। तो ये किसी से आप इसको नहीं डिवाइड कर सकते हैं, सिर्फ एक के अलावा, ये एक और खुद। अगला देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बोला गया प्रत्येक विषम पूर्णांक रूप होगा किसी पूर्णांक x के लिए, तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि x की वैल्यू आप कुछ भी रखेंगे तो आपको जो मिलेगा वो एक विषम पूर्णांक मिलेगा। आप वन के रख के देख लीजिए, दो रख के देख लीजिए, थ्री, कुछ भी आप यहाँ पर पूर्णांक रखेंगे तो आपको एक विषम पूर्णांक मिलेगा। यही आपका ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला यहाँ पर बोला गया है, ये कुछ दे रखी है वैल्यूज आपसे, इसमें बोला गया है महत्तम मासा आपसे पूछा गया है, महत्तम समापवर्तक आपसे पूछा गया है। तो महत्तम समापवर्तक में सबसे पहले क्या करते हैं, कॉमन लेते हैं, जो दोनों में कॉमन वही इसका मासा रहेगा। इसमें कॉमन देखिए क्या मिल जाएगा, एक तो एक्स स्क्वायर मिल जाएगा इन दोनों में कॉमन, दूसरा यहाँ पर वाई मिल जाएगा। तो बस यही आपका सिंपल सा आंसर। मासा में कॉमन रखते हैं और लासा में कॉमन के अलावा जो बचता है वो सब इसमें इंक्लूड किया जाता है लासा में। यहाँ पर टेट्रा एथिल लेड जो है ये पेट्रोल एडिटिव है, ठीक है, तो इसका आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस के बाद क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, यहाँ पर आपसे पूछा गया लासा, तो लासा भी सिंपल है, एम ये देखिए ये जो डेटा दिया है यहाँ से लासा आप निकाल सकते हैं, एक तो एम फोर हो जाएगा और दूसरा जो है एन क्यू, तो यही आपका हो जाएगा। तो ये भी सिंपल सा है। यहाँ से भी जो पेपर फर्स्ट में जो आपका ट्वेंटी फोर क्वेश्चन था, बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन था, कुछ था ही नहीं, कोई दिमाग नहीं लगाना था, twenty five out of twenty five आप करके आए होंगे। इसी प्रकार ये भी क्वेश्चन है, यहाँ पर एक दो क्वेश्चन को छोड़कर यहाँ पर भी आप टोटल आउट ऑफ टोटल करके आ सकते थे। यहाँ पर कुछ नहीं है, देखिए यहाँ पर बोला गया है सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो दस से पंद्रह तक दोनों को छोड़कर, दस और पंद्रह को छोड़कर इसके बीच में जो भी संख्याएँ आती हैं सभी से विभाज्य होगी। तो ये सिंपल सा है, आप चेक कर सकते हैं। ग्यारह से पहले चेक कर दीजिए, बारह से, तो ये सिंपल सा है, आप लगा सकते हैं। एक अगर ऑप्शन डी को ही आप अगर ग्यारह से चेक करेंगे तब भी आप, क्योंकि ग्यारह से और कोई ग्यारह का जो डिवाइडिंग का रूल है वो आप जब इसमें अप्लाई करेंगे तो ये ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। अब इसमें लघुत्तम समापवर्त्य पूछा गया, लासा पूछा गया, आप इसको एलसीएम पूछा गया है, आप ये भी सिंपल था। इसका अभाज्य गुणनखंड तो ये इसमें कुछ है ही नहीं। अगला देखिए यहाँ पर बोला गया है एक धनात्मक पूर्णांक पी को दो से विभाजित किया जाता है तो शेष आर के मान होंगे। तो पी को दो से विभाजित किया जाता है तो शेष क्या रहेगा, जीरो रहेगा या तो वन रहेगा, बिल्कुल यही सही रहेगा। कोई भी आप उठाएंगे धनात्मक पूर्णांक को पी की जगह पे कोई भी वैल्यू आप एज्यूम कर लीजिए, उसको दो से भाग देंगे तो यही दो आपको शेष निकल के आएंगे, या तो जीरो या तो वन। आगे देखिए यहाँ पर बोला गया पी और क्यू, ये सिंपल था, टेंथ ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा, मासा इंटू लासा is equal to होता है प्रथम पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, तो भाई यहाँ है ये आपका पी क्यू हो जाएगा। अगला है ये भी देखिए आपने एट्थ सेवन्थ एट्थ में ये चीज़ पढ़ी होगी, ये इसको देखिए एम और एन पूर्णांक है, एम बटे एन का रूप को क्या कहते हैं, परिमेय संख्या बोलते हैं। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है यहाँ पर मैथमेटिक्स के पूछेंगे। जीएस थोड़ा अच्छा था, कुछ अच्छा क्या कुछ क्वेश्चन जो थे वो आपको बोल सकते हैं अच्छे थे। यहाँ पर परिमेय और अपरिमेय का योग आपसे पूछा गया है, सीधा सा प्रॉपर्टी पूछ दी गई तो यह परिमेय संख्या हो जाएगी इनका योग। अगला यहाँ पर देखिए सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या यहाँ पर एक हो जाएगा, इसके आपके गुणनखंड करने हैं तो सिंपल सा तीन चार इसके निकल के आ जाएंगे। यहाँ पर बोला गया द्विघात बहुपद का एक शून्यक दो है तो के का वैल्यू आपसे निकालना है, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू आप दो रखेंगे तो आपको के की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी। यहाँ से अल्फ़ा और बीटा इसके मूल हैं, शून्यक हैं, तो उनके बीच संबंध आपसे पूछा गया है। तो मूलों का योगफल, ये भी टेंथ में आपने ये चीज़ें पढ़ी होंगी, मूलों का योगफल अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी अपान ए, और मूलों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी अपान ए। कब? जब इस तरीके का आपको द्विघात समीकरण दे रखा है, द्विघात समीकरण का व्यापक रूप है A x square plus B x plus C. अगला देखिए यहाँ पर निम्न में कौन सी कौन सा अपरिमेय नहीं है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको आप अगर आप सोल्व करेंगे तो यहाँ पर एक फार्मूला आप लगाएंगे A minus B into A plus B, तो ये हो जाएगा A square minus B square. जब इसको सोल्व करेंगे ग्यारह में से सात जाएगा, चार आपका आंसर हो जाएगा, जो कि एक अपरिमेय संख्या नहीं है, बाकी जो है ये अपरिमेय संख्याएं हो जाएंगी। अगला यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला गया है दर्शाई गई रेखाएं समांतर हैं तो के का मान ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर भी कुछ नहीं है, ये रेखाएं समांतर हैं तो इनका रेशियो आप निकाल लीजिए, उनके रेस्पेक्टिव गुणांक के, एक्स का गुणांक चार है, यहाँ पर एक्स का गुणांक दो है, ठीक है, इसके इक्वल में कर दीजिए। यहाँ बाई का गुणांक थ्री के है और यहाँ पर बाई का गुणांक छः है, इसको सोल्व कर लीजिए, दो दूनी चार हो जाएगा, तीन दूनी छः हो जाएगा, तो इस तरीके से आप इसका आंसर चार निकाल सकते हैं। अगला देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है समीकरण दे रखे हैं और इनका युग्म दे रखा है, तो ये कंडीशन होता है वो आपको पता होगा, A one upon A two इस तरीके इस टाइप का कुछ होता है, B one upon B two is equal to C one upon C two, तो ये कुछ कंडीशन है यहाँ से आपको पता होंगे, तो वहाँ पर जब आप इन कंडीशन को यहाँ पर देखेंगे तो ये यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसका आंसर।
ठीक है, तो ये भी उसी पर बेस्ड है, ठीक है, ये भी उसी पर बेस्ड है जो कंडीशंस मैंने आपको बताई, ये चीज़ें आपको पता होंगी। अगला देखिए सिक्सटी थ्री के बाद सिक्सटी फोर में आपसे बोला गया है दो संख्याओं का योग इतना दे रखा है, गुणन इतना दे रखा है, संख्याएं क्या होंगी। तो ये भी क्वेश्चन सिंपल है, ये आपको सोल्व कर सकते हैं। X plus y equal to मान के ट्वेंटी फोर दे रखा है, एक्स इंटू वाई बराबर वन फोर थ्री दे रखा है और इसको आप सोल्व कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए सिंपल सा इसका वैल्यू पूछा गया है तो बारह है, इसको आप फोर इंटू थ्री कर सकते हैं और जब प्लस में सभी वैल्यू दी हैं तो बड़ा वाला जो आपका आंसर आएगा फोर आपका यहाँ से हो जाएगा, डायरेक्ट आप लगा सकते हैं। अगला यहाँ से बोला गया है ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन समांतर श्रेणी का है, तो इसका आंसर आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, ये भी आपने लगा लिया होगा, सिंपल सा क्वेश्चन है। निम्न में से किस समीकरण के दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे, तो इनके मूल आप निकाल के एग्जाम में देख सकते थे, तो आप इसमें यहाँ से इसको भी आप लगा सकते हैं। अगला देखिए यहाँ पर बोला गया है एपी में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी समांतर श्रेणी से एक और क्वेश्चन है, यहाँ पर सार्वंतर दिया रखा गया है, पदों की संख्या दे रखी है, ये दे रखा है और आपसे पूछा गया है ए की वैल्यू यानी कि प्रथम पद आपसे पूछा गया है, तो ये भी सिंपल सा था, आप इसको कैलकुलेट कर सकते थे। अगला देखिए एपी में लुप्त पदार्थ को निकालना है, तो ये भी आप थोड़ा दिमाग लगाते तो ये भी हो जाता। तो इस तरीके से ये मैथ के क्वेश्चन हैं। देखिए ये ट्रिग्नोमेट्री के हैं कुछ क्वेश्चन, ज्योमेट्री का भी कुछ है, तो ये इसके आंसर आपको दे रखे हैं। यहाँ पर आपसे क्या बोला गया है, एपी एक दे रखी है के लिए पहला पद और सार्वंतर सामान अंतर क्या है, तो पहला पद और सार्वंतर पूछा गया तो, तो सिंपल सा, इससे सिंपल क्या होगा, पहला पद तो यही होगा एक सौ सत्ताईस, सार्वंतर इनके बीच में देख लिए किनका किसका किसका अंतर है, सिक्स सिक्स का अंतर है ये सार्वंतर, तो ये तो इसका हो जाएगा यही ऑप्शन डी। सेवेंटी थ्री देखिए क्वेश्चन नंबर, तो ये सर्किल से दे रखा है, इसका आंसर आपका सिक्स सिक्सटी फाइव डिग्री हो जाएगा। यहाँ पर बिंदु आपको दो दे रखे हैं और रेखाखंड को मध्य बिंदु, रेखाखंड का मध्य बिंदु बोला गया, तो मध्य बिंदु का फार्मूला होता है x one plus x two upon two comma y one plus y two upon two, और यहाँ पर एक्स वन वाई वन इसको ये जैसा कि ये किसी ने सोल्व किया है बिल्कुल सही है, इसका आंसर आपको ये निकल के आ जाएगा। इसी तरीके से ये देखिए ये सर्किल का क्वेश्चन है, यहाँ इसका आंसर आपका सेवन सेंटीमीटर रहेगा। तो ये क्वेश्चन सेवेंटी फाइव क्वेश्चन थे जहाँ पर साइंस के क्वेश्चन थे और अर्थमेटिक के क्वेश्चन थे। इसके बाद हिंदी के यहाँ पर twenty four question, twenty five question आपके आए थे पेपर टू में, तो इनको क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर बोला गया निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है, तो यहाँ पर मृत्यु जो है स्त्रीलिंग हो जाएगा, ठीक है। जैसे इसको स्त्रीलिंग छांटने के लिए आप ऐसे आइडिया लगा सकते हैं कि उसकी मृत्यु हो गई है, ठीक है, तो ये स्त्रीलिंग होगा। इसका देखिए गोटी लाल करना का इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, अपना प्रयोजन सिद्ध करना। यहाँ पर किस विकल्प में अंग्रेजी पारिभाषिक शब्द का समकक्ष हिंदी पारिभाषिक शब्द सही है, तो कुछ नहीं, इसका हिंदी आपसे बोला गया वर्कशॉप संगोष्ठी नहीं होता है, प्रिजर्वेशन का आरक्षण नहीं होता है, वो रिजर्वेशन होता है, अनऑथराइज्ड प्राधिकृत नहीं अनधिकृत होता है, तो ये तीनों गलत हो जाएंगे। आपका मेमोरेंडम का मतलब होता है ज्ञापन।
अगला देखिए यहाँ पर सेवेंटी नाइन में बोला गया डेपुटेशन का समकक्ष आपसे प्रतिनियुक्ति, आप इसका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए वाक्य में कौन सा भाग त्रुटि नहीं है, वाक्य कौन सा भाग त्रुटि नहीं है। बड़े दुख की बात है कि डॉक्टर के आने से पहले ही उसके प्राण पखेरु उड़ गए। तो यहाँ पर आप यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। अगला देखिए ये 81 टू 85 आपको ये पैराग्राफ दे रखा है, यहाँ इसको पढ़ के और यहाँ इसके आंसर आप देख सकते हैं, ठीक है। इसको पीडीएफ मैंने बता दिया है कहाँ से आपको लेना है, वो वहाँ से, या तो इस चैनल का जो नाम है वो आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। ये पैराग्राफ से क्वेश्चन थे। और 86 से आप देखिए ए आर एल वा को अंतस्थ बोलते हैं, ये गलती से यहाँ पर क्लिक हो गया होगा, आप देख लीजिए इसको जो है अंतस्थ बोलते हैं, जो या रा ला वा होते हैं, ठीक है। यहाँ पर संधि विच्छेद गलत आपसे पूछा गया तो यहाँ पर आपका यही रहेगा क्योंकि यहाँ पर विसर्ग नहीं होना चाहिए, अगर विसर्ग नहीं होता तो बिल्कुल सही हो जाता। अगला देखिए निर्जल में विसर्ग संधि होगी। अगला यहाँ पर बोला गया शब्दों में उपसर्ग तथा प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है तो प्रत्यक्ता और अनुनादित आपका हो जाएगा। पुस्तकालय शब्द किस समास का उदाहरण है तो यह तत्पुरुष का आपका हो जाएगा। अगला देखिए निम्न में से कौन कर्मधारय समास का उदाहरण है, श्याम सुंदर आपका हो जाएगा। यहाँ पर सा की बात करेंगे तो ये मूर्धा हो जाएगा। अगला देखिए नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री में आपसे बोला गया है, नाइन्टी थ्री में आपसे तद्भव बोला गया तो ये फूल हो जाएगा इसका तद्भव। किस शब्द में सही विलोम युग्म नहीं है तो सुगम संगम नहीं होगा, सुगम का दुर्गम होता है तो ये आपका यहाँ से ये सही नहीं है। अगला देखिए 95 किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची नहीं है, जैसे रसना जिभ्या जबान बिल्कुल सही है, निर्वाण कैवल्य मुक्ति ये भी सही है, कुबेर रसराज राजराज यक्षराज ये भी सही, ये नहीं होगा। देखिए ऑप्शन बी चाप चानू चपला, यहाँ सब अलग अलग हैं। अगला यहाँ पे किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए प्रवाल प्रवार, तो प्रवाल का मतलब होता है मूंगा और प्रवार का होता है वस्त्र। दामन दमन, तो दामन का होता है आंचल और दमन का हो जाएगा दबाना। नेति अनंत, नेति बंधन, यही आपका हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। अगला देखिए तत्सम बोला गया है तो पुष्प यहाँ से आपका तत्सम हो जाएगा। अगला यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला गया है निम्न शब्दों पर विचार कीजिए, किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध हैं, तो अतिशयोक्त, अतिशयोक्त की बात करें ये दुर्गति ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है, अतिशयोक्ति हो जाएगा मरीचि और नीरति, वन थ्री फोर आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य, कौन सा शुद्ध वाक्य में से उसे अनुत्तीर्ण होने की आशंका है, आपका सही होगा। अगला देखिए यहाँ पर किस वाक्य के लिए प्रयुक्त शब्द सार्थक नहीं है, जो बचपन से परे हो बाचाल, ये आपका गलत हो जाएगा, यही आपका आंसर। तो इस तरीके से हंड्रेड क्वेश्चन आपका पेपर टू में पूछा गया था। आपका क्या स्कोर है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। अब नेक्स्ट वीडियो हम बात करेंगे कट ऑफ वगैरह के बारे में, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या इसका रहेगा, प्रीवियस जो भी कट ऑफ है उसको देखते हुए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए, अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। Thank you and thanks for watching.